नमस्कार, वनक्कम, मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी, सर्वानन सोनवाल जी, शांतनु ठाकूर जी, पोड के सभी एधिकारी, कर्मचारी, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों। आज विक्सित भारत की यात्रा का एक एहम पड़ाव है, ये नया तुत्तुकुडी इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल, भारत के मरीन इंफ्रास्टेक्टर का नया सितारा है, इस नये टर्मिनल से वियो चिदंबर नार पौड के सामर्थमें भी विस्तार होगा, फोर्टीन मीटर से ज़्यादा डीप ड्राफ्ट, थ्री हंडेट से ज़्यादा मीटर वाला बर्त वाला नया टर्मिनल, इस पौड की कैपिसिटी को बढ़ाने में एहम बौमिका निभाएगा, इससे बियो सी पौड पर लोजिक्तिक कॉस्ट में कमी आएगी, और भारत के फोरेन एक्सेंग के भी बता कोगी, मैं इसके लिए आप सभी को तमिल नाडु के लोगों को बहुत बढ़ाई देता हूँ, मुझे आद है, दो साल पहले मुझे वियो सी पौड से जुड़े कई प्रोजेक के सुभारम का अवसर मिला था, तब इस पौड की कार्गो हैंड जब मैं तुतुकुडी आया था, तब भी पौड से जुड़े अनेक काम शुरू हुए थे, आज इन कामों को तेजी से पुरा होते देख, मेरा भी आनम दो गुना हो जाता है, मुझे इस बात की भी खुशी है, इस नए बने टर्मिनल पर 40% एम्पलोई महलाय होगी, यान ये टर्मिनल मरिटाइम सेक्टर में विमेन लेट डेवलोप्मेंट का भी प्रतिक बनेगा, साथियों, देश की अर्थिववस्था के विकास में तमिल नाडू के समुद्र त्रटों ने महत्वपुण भूमी का निभाई है, यहां के पोर्ट इंफा सेक्टर में थ्री मेजर पोर्ट और 17 नोन मेजर पोर्ट शामिल है, इसी सामर्थे की वजह से आज तमिल नाडू मेरिटाइम ट्रेड नेटवर्क का बहुत बड़ा हब है, हम पोर्ट लेट डेवलोप्मेंट के मिशन को गती देने के लिए आउटर हार्बर कंटेनर टर्मिनल का विकास कर र रहा है, हम वियोसी पोर्ट की कैपेसिटी को भी लगातार बढ़ा रहे हैं, यानि वियोसी पोर्ट देश के सामुदिक विकास का एक नाया अध्याय लिखने के लिए तयार हो रहा है, साथियों, आज भारत का मेरिटाइम मिशन सिर्फ इंफरास्टर डेवलोप्मेंट तक की सिमित नहीं है, भारत आज दुनिया को सस्टेनेबल और फॉर्वर्ड थिंकिंग डेवलोप्मेंट का रास्ता दिखा रहा है, और ये भी हमारे वियोसी पोर्ट में साब नजर आता है, इस पोर्ट को ग्रीन हाइड्रोजन हब और आप्शोर वीन के लिए नोडल की जिन चुनोतियों से जूज रही है, उससे निपटने में हमारी ये पहल बहुत कारगर साबित होगी, साथियों, भारत की विकास यात्रा में इनोवेशन और कॉलोबरेशन हमारी सबसे बड़ी ताकत है, आज जिस नए टर्मिनल का घटन हुआ है, वो भी हमारे इसी सामर का प्रमार है, हम कलेक्टिव एफर्ट्स करके वैल कनेक्टेड भारत के निर्मार में जूटे हैं, आज देश के कौने कौने में रोडवेच, हाइवेच, वाटरवेच और एडवेच के विस्तार से कनेक्टिविटी बढ़ी है, इससे ग्लोबल ट्रेड में भारत ने अपन ग्लोबल सप्लाई चेन का भी बहुत बड़ा स्टेक होलडर बन रहा है, भारत का ये बढ़ता सामर्थ ये हमारी एकोनमिक ग्रोथ का अधार है, यही सामर्थ भारत को तेजी से दुनिया की तीसरे सबसे बड़ी एकोनमी बनाएगा, मुझे खुशी है कि तमिल नाडु भ एक बार फिर आप सब को वी ओ सी पोड के नए टर्मिनल की बहुत बहुत बढ़ाई धन्यवाद वड़कम